सो हे गाइस, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आप सभी के अपनी YouTube channel Indian Raj tech पे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आपका लर्निंग लाइसेंस या फिर आपका ड्राइविंग लाइसेंस एक्सपायर हो गया है तो आप अपने लर्निंग लाइसेंस के लिए या फिर ड्राइविंग लाइसेंस को रिन्यू करने के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हो, क्या क्या आपको प्रोसेस करना होगा, कितने रुपए का पेमेंट करना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी, इसके बाद आपको RTO Office जाकर के क्या क्या प्रोसेस करने होंगे, यानी ए टू जेड प्रोसेस आपको आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। सो लास्ट तक वीडियो को वॉच कीजिएगा बिना स्किप किए। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, इस काम को करने के लिए आपको परिवहन सेवा के इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। यहाँ आने के बाद लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज में एक ऑप्शन होगा ड्राइवर्स लर्नर लाइसेंस। इस ऑप्शन पे मोर ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, देन आपका इंटरफेस इस प्रकार से ओपन होगा। आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको बता दूं, यदि आपका लर्निंग लाइसेंस एक्सपायर हो गया है तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा अप्लाई फॉर लर्नर लाइसेंस। इस ऑप्शन पर क्लिक करके काम को करोगे। देन यदि आपका ड्राइविंग लाइसेंस एक्सपायर हो गया है तो आप अप्लाई फॉर ड्राइविंग लाइसेंस इस सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करके अपने काम को करोगे। तो इस वीडियो में हम लर्निंग लाइसेंस के रिन्यू के स्टेप्स को देखेंगे। यदि आप फाइनल ड्राइविंग लाइसेंस को रिन्यू करवाना चाहते हो तो सिंपली सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करोगे, बाकी जो सारे स्टेप्स होंगे वह सेम ही होने वाले हैं। चलिए हम यहाँ अप्लाई फॉर लर्निंग लाइसेंस इस फर्स्ट ऑप्शन को क्लिक करते हैं। आपका पेज इस प्रकार से ओपन होगा, स्टेप चेक करोगे एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करोगे। सेलेक्ट कैटेगरी ऑफ रिक्वायर्ड में सिंपली आपको जनरल ऑप्शन ही सेलेक्ट रहने देना है। आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको रिन्यू करने के लिए सिंपली थर्ड ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे, application hold learner licence. Then आपको यहाँ दो ऑप्शन इनेबल हो जाएंगे। तो फर्स्ट में एल एल नंबर यानी लर्निंग लाइसेंस का जो नंबर होगा वो आपको यहाँ पर फिल करने होंगे। एग्जाम्पल आपको नीचे देखने को मिल जाएंगे किस प्रकार से आपको फिल करना है। देन अपने डेट ऑफ बर्थ को आप यहाँ कैलेंडर की मदद से सेलेक्ट करोगे एंड सबमिट बटन पर क्लिक करोगे। आपका नेम और आपके फादर का नेम आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, जो चेक करोगे। देन आप यहाँ नीचे कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक करोगे। लर्निंग लाइसेंस अप्लाई करते वक्त जो सारी डिटेल आपने दिए थे वो सारी डिटेल आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। सिंपली आपको सारे डिटेल को अच्छे से चेक करने हैं। देन आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे। यदि आपने बाइक और फोर व्हीलर दोनों के लिए एक साथ अप्लाई किया था ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एम सी डब्ल्यू जी, यानी बाइक के लिए अप्लाई करते हो तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके एरो ऑप्शन पर क्लिक करोगे। साथ ही साथ फोर व्हीलर के लिए भी अप्लाई किए थे तो आप यहाँ L M V option select करोगे एंड एरो ऑप्शन पर क्लिक करोगे। दोनों ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। तब आपको नीचे देख लेना है, यहाँ पर आपको दो सेक्शन मिलेंगे। आपको यहाँ पर कुछ भी टिक करने की आवश्यकता नहीं है। डिक्लेरेशन को भी आप ऐसे ही एज इट इज़ रहने दोगे। देन सारी डिटेल को चेक करोगे एंड सबमिट बटन पर क्लिक करोगे। इस प्रकार का पॉपअप आएगा, रीड करोगे, ओके करोगे, फिर पॉपअप आएगा, ओके करोगे। देन आपका एप्लीकेशन रेफरेंस स्लिप इस प्रकार से जनरेट हो जाएगा। सारी डिटेल देखने को मिल जाएंगे, एप्लीकेशन नंबर भी देखने को मिल जाएगा। चेक करोगे एंड इस पेज को प्रिंट या फिर पीडीएफ रूप में सेव करने के लिए प्रिंट एक्नॉलेजमेंट इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप इस पेज को प्रिंट कर सकते हो या फिर डेस्कटॉप में या फिर मोबाइल में सेव करके रख लोगे।
देन आपको यहाँ नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन आपका इंटरफेस इस प्रकार से ओपन होगा। सेकंड ऑप्शन आपका डॉक्यूमेंट अपलोड का है, तो डॉक्यूमेंट अपलोड सेक्शन में जाने से पहले आपको एक पेज को प्रिंट करना होगा। आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म वन, इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे पेज इस प्रकार से ओपन होगा। सारी आपकी ही डिटेल देखने को मिल जाएंगी। डिक्लेरेशन सेक्शन में आपको एक काम करना होगा, तो आपको यहाँ पर छः डिक्लेरेशन देखने को मिल जाती हैं। तो आपको सिंपली सेकंड जो आपको डिक्लेरेशन मिलेगा इस सेक्शन में आपको यस ऑप्शन पे टिक करना है। बाकी सेकंड ऑप्शन को छोड़ करके बाकी सारे जो आपको डिक्लेरेशन मिलेंगे उसमें आपको नो ऑप्शन पे टिक करना है। आपको इस डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। अपलोड करने के लिए स्क्रॉल डाउन करोगे, अपलोड डॉक्यूमेंट सेक्शन आपको इनेबल हो जाएगा। इस ऑप्शन को सेलेक्ट रहने दोगे एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करोगे। इस प्रकार का पेज आएगा, सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करोगे, देन आप ओके ऑप्शन पर क्लिक करोगे। देन आपका पेज इस प्रकार से ओपन होगा। डॉक्यूमेंट सेक्शन में दो ऑप्शन मिलेंगे, form one physical fitness self declaration जो पेज मैंने आपको दिखाया था, देन लर्निंग लाइसेंस जो आपका एक्सपायर हो चुका है उसका भी आपको स्कैन या फिर फोटो खींच करके अपलोड करना होगा। तो हम यहाँ first option form one physical fitness option select करते हैं। प्रूफ्स के तौर पर आपको यहाँ एक ही ऑप्शन इनेबल मिलेगा, form one physical fitness select कर लोगे। डॉक्यूमेंट इशू, इशू डेट आपको कुछ देने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली चूज ऑप्शन पर क्लिक करोगे, जो पेज मैंने आपको बताया था जिस प्रकार से फिल करोगे एंड आपको यहाँ स्कैन करके या फिर फोटो क्लिक करके जो आपने रखा हुआ है जहाँ पर भी आप यहाँ अपलोड करोगे, देन अपलोड ऑप्शन पे क्लिक करोगे, देन आप यहाँ कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक करोगे। सेल्फ डिक्लेरेशन आपका यहाँ अपलोड हो जाएगा, देखने को मिल जाएगा। Second document learning licence upload करने हैं तो लर्निंग लाइसेंस ऑप्शन सेलेक्ट करोगे। प्रूफ के तौर पर लर्निंग लाइसेंस ऑप्शन को ही सेलेक्ट करोगे, बाकी कोई डिटेल आपको यहाँ पर देने की आवश्यकता नहीं है। चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करके जहाँ पर भी आपने अपना लर्निंग लाइसेंस रखा हुआ है फोटो क्लिक करके या फिर आप स्कैन करके अपलोड करोगे, देन अपलोड ऑप्शन पर क्लिक करोगे, देन आप यहाँ कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक करोगे। आपका दोनों ही डॉक्यूमेंट यहाँ अपलोड हो जाएगा, देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपका पेज इस प्रकार से ओपन होगा, स्क्रॉल डाउन करोगे, नेक्स्ट पेज आपको फी पेमेंट करना होगा। इसके लिए इस ऑप्शन को सेलेक्ट रहने दोगे एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करोगे। आप यहाँ पर देख सकते हो लर्निंग लाइसेंस रिन्यू करने के लिए आपको यहाँ तीन सौ रुपये का पेमेंट करना होगा, जो सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी किस बेसिस पर कितने रुपए आपको चार्ज किए गए हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, यदि आप फाइनल ड्राइविंग लाइसेंस को रिन्यू करना चाहते हो तो आपको यहाँ छः सौ रुपये का पेमेंट करना होगा, जो आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर जी ग्रास ऑप्शन को सेलेक्ट रहने देना है। कैप्चा इट इस बॉक्स में फिल करोगे एंड पे नाउ ऑप्शन पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको आई एग्री ऑप्शन पे टिक करना है and proceed for payment option पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करने हैं। आप चाहो तो पीएनबी या एसबीआई पे इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके पेमेंट कर सकते हो। सेलेक्ट करोगे एंड सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करोगे। इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको आई एग्री ऑप्शन पर क्लिक करना है and proceed for payment option पर क्लिक करना है। पॉपअप आएगा, ओके ऑप्शन पर क्लिक करोगे।
आप यहाँ पर debit card, credit card, net banking, Bhim UPI या फिर क्यूआर कोड की मदद से भी पेमेंट कर सकते हो। ऑप्शन इनेबल आपको मिल जाएगा। चलिए यूपीआई क्यूआर कोड से पेमेंट करना चाहते हो तो आप यहाँ सेलेक्ट करोगे एंड पे now option पर क्लिक करोगे। क्यूआर कोड इस प्रकार से इनेबल आपको देखने को मिल जाएगा। आपको अपने मोबाइल से स्कैन करना है एंड आपको यहाँ पर पेमेंट कंप्लीट करने हैं। यहाँ से पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली कुछ सेकेंड वेट कर वेट करने के बाद ही ऑटोमेटिक आपका पेज रिफ्रेश होगा एंड इस प्रकार से रिमार्क ऑप्शन में पेमेंट रिसिप्ट देखने को मिल जाए। Click here for payment option पर क्लिक करके आप इस पेमेंट रिसिप्ट को याद से डाउनलोड कर लोगे। डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करोगे, then जहाँ पर भी डाउनलोड या फिर सेव करके रखना चाहते हो आप यहाँ पर रख सकते हो। यहाँ के बाद आपको बैक ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, then आपको यहाँ होम ऑप्शन पर क्लिक करोगे, पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो आपको RTO Office लेकर के जाने होंगे। तो आपको यहाँ पर कॉर्नर साइड में जितने भी ऑप्शन इनेबल मिलेंगे, यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन पर क्लिक करके जितने भी पेज हैं सारे पेज को आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेने हैं। इसके बाद भी आपको कुछ प्रोसेस करने हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ।
सो गाइज, यहाँ तक के प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद कुछ इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखने हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला बात कि यहाँ तक के प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद आपको एक Appointment book करना है। Appointment आप कैसे बुक कर सकते हो, इस टॉपिक पर मैंने वीडियो बना रखा है, वह वीडियो आपको ऊपर आई बटन या फिर नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जाकर के आप देख सकते हो और उस प्रोसेस की मदद से आप अपने Appointment यानी स्लॉट को बुक करोगे। यहाँ पर जिस डेट को आप अपने स्लॉट को बुक करते हो उसी डेट को आपको अपने RTO Office जाना होगा। जाने के बाद आप वहाँ पर अपने पेपर वेरिफिकेशन करवाओगे। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट मैं आपको बता दूं, जो आपको लिस्ट में मैंने आपको बताया था कि ये सारे प्रिंट आपको निकलवाने होंगे, वो सारे प्रिंट निकलवा लोगे। उसी के साथ साथ आपको अपने आधार कार्ड को अटैच करने होंगे। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ और दो डॉक्यूमेंट है। सबसे पहला, यदि आप लर्निंग लाइसेंस के रिन्यू के लिए अप्लाई किए हो तो जो आपका पुराना लर्निंग लाइसेंस था उसको भी आपको उसी में अटैच करना होगा। इसी के साथ साथ आपको एक इन्वेलप ले लेना है। इन्वेलप में आपको पच्चीस रुपये का पोस्टल स्टिकर चिपकाने होंगे, जिसके बाद उस इन्वेलप में आपको अपना पूरा एड्रेस दोगे, कॉन्टैक्ट डिटेल आप वहां पर लिखोगे। Then उस इन्वेलप के साथ में ही आप अपने पेपर वेरिफिकेशन करवाओगे और वहां पर जमा करोगे। यहां पर मैं आपको बता दूं, पेपर वेरिफिकेशन करवाने के बाद यदि आप लर्निंग लाइसेंस के रिन्यू के लिए अप्लाई करते हो तो आपको वहीं पर ऑनलाइन तौर पर इकतीस पॉइंट चार रुपये का पेमेंट करना होगा। और यदि आप ड्राइविंग लाइसेंस के रिन्यू के लिए अप्लाई करते हो तो आपको 51.4 रुपीज़ का पेमेंट ऑनलाइन करना होगा, जो आप करोगे। जिसके बाद सिंपली आपको अपने पेपर को वहां पर जमा कर देने होंगे। यहां पर आपको उसके बाद कोई भी प्रोसेस नहीं करना है। इसके बाद कुछ लोगों की इंपॉर्टेंट क्वेरीज है जो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली बात, जब आप लर्निंग लाइसेंस के रिन्यू के लिए अप्लाई करते हो तो लोगों की क्वेरीज थी कि आपको टेस्ट देना होता है या फिर नहीं देना होता है। तो आपको यहाँ पर मैं बता दूं, आपको पेपर वेरिफिकेशन करवाने हैं, पेमेंट करने हैं, then आपको अपने पेपर को जमा करने हैं। कोई भी टेस्ट आपको नहीं देने होते हैं, बिना टेस्ट दिए ही अब आपका जो लर्निंग लाइसेंस है रिन्यू होने के बाद आपके एड्रेस पर बाई पोस्ट 10 से 15 दिन के अंदर ही पहुंच जाता है। एंड Final Driving Licence में भी आपको दोबारा कोई टेस्ट देने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद आपको सिंपली पेपर वेरिफिकेशन करवाने के बाद, पेमेंट करने के बाद आप अपने पेपर को जमा करोगे उसका कोई भी प्रोसीजर आपको करने नहीं होते। सो गाइज I hope इस वीडियो की मदद से आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको ड्राइविंग लाइसेंस से रिलेटेड और भी कोई क्वेरीज हो तो आप हमसे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द कर दूंगा। इसके साथ साथ यदि आप हमसे पर्सनली कांटेक्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉन्टैक्ट लिंक भी आपको मिल जाएगा, जाकर के आप हमसे पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हो। सो गाइज़ यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।